एक गाँव में चुड़ैल आदमियों को उठाकर ले जाने लगी, जिसके डर से गाँव वालों ने घर से बाहर निकलना ही बंद कर दिया। चुड़ैल को शिकार न मिलने पर उसने एक सुंदर औरत का रूप ले लिया और रेड़ी पर डोसे लेकर पूरे गाँव में घूमने लगी। <laughs> अब कैसे बचोगे मुझसे? फिर चुड़ैल आवाज़ें लगाने लगती है। डोसा ले लो डोसा, डोसे वाली, डोसा ले लो डोसा।
अरे, ये हमारे गाँव में डोसा बेचने वाली आने लगी क्या?
है जी, इससे पहले तो कभी इस गाँव में नहीं देखा इसे। चुड़ैल ने नहीं पकड़ा क्या इसे?
अरे, वो औरत है और चुड़ैल तो सिर्फ़ आदमियों को ही पकड़ रही है ना। इतनी सुंदर औरत को तो चुड़ैल बिल्कुल नहीं पकड़ने वाली।
क्या? क्या कहा सुंदर? आज तक तुमने मेरी तो इतनी तारीफ़ नहीं की।
<laughs> अरे, मैं तो ऐसे ही कह रहा था। रीमा, तुम गुस्सा क्यों होती हो? चलो, आज तुम्हें डोसा खिलाता हूँ। आओ, चलो। <laughs>
मुझे नहीं खाना, तुम ही जाओ, मैं घर पर ही ठीक हूँ।
ओहो, ठीक है, मैं जाता हूँ। अरे, डोसे वाली, जरा डोसा तो खिलाओ। लेकिन एक बात बताओ, तुम्हें पहले तो कभी नहीं देखा इस गाँव में। तुम क्या नई हो?
हाँ मैं नई हूँ इस गाँव में। पहले मैं दूसरे गाँव में रहती थी, वहाँ मेरे डोसे बहुत चलते थे। हम कल ही आए हैं इस गाँव में। आप खाकर देखो, बहुत ही अच्छे हैं।
ठीक है, खिलाओ तो जरा हम्म? हम्म, वाह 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 वाह, मज़ा आ गया। ये तो बहुत ही स्वाद है।
फिर वो खाकर अपने घर चला जाता है और ऐसे ही चुड़ैल रोज आने लगती है। सारे गाँव में उसका सांभर डोसा बहुत ही पसंद किया जाने लगता है और गाँव वाले फिर से घर से बाहर निकलना शुरू कर देते हैं। अब तो इन गाँव वालों को मुझ पर विश्वास होने लगा है और चुड़ैल के बारे में ये सब भूल चुके। अब मैं अपना शिकार करना शुरू कर सकती हूँ। <laughs> अगले दिन चुड़ैल फिर से औरत का रूप ले लेती है। डोसे वाली डोसे डोसे वाली। अरे रीमा बहन, वो देखो आ गई डोसे वाली, चलो खाते हैं। नहीं, मेरा गला आज खराब है, तुम मेरे पतिदेव को ले जाओ आज खाने के लिए, इन्हें ये डोसे वाली वैसे भी बहुत पसंद है।
ओहो, तुम अब तक नाराज़ हो। चलो पूजा भाभी, चलो चलो राजू भाई, मैं रीमा डार्लिंग के लिए घर पे ही ले आऊँगा।
फिर तीनों जाते हैं और डोसा खाते ही वहीं बेहोश होकर गिर जाते हैं।
अरे, मुझे चक्कर आ रहा है। अरे अ, अ, अ।
गिर गए तीनों। ये औरत मेरे किसी काम की नहीं है। इन दोनों आदमियों को उठा लेती हूँ। फिर चुड़ैल अपने असली रूप में आ जाती है और हरिया और राजू को उठाकर ले जाती है। उधर कुछ देर बाद हरिया की बीवी रीमा बाहर आती है तो पूजा को बेहोश पाती है। अरे पूजा, क्या हुआ? फिर रीमा पूजा के मुँह पर पानी डालकर उसे होश में लाती है और उससे पूछती है। अरे मुझे क्या हुआ था? मुझे कुछ याद नहीं। हम्म, हमारे पति कहाँ चले गए? यही तो थे तुम्हारे साथ। फिर दोनों मिलकर उन दोनों को गाँव में ढूंढती हैं पर दोनों कहीं नहीं मिलते। हो सकता है खेतों में चले गए हों, शाम को वापस घर आ जाएँगे। इतना बोलकर दोनों अपने अपने घर चली जाती हैं और दूसरी तरफ़ चुड़ैल हरिया और राजू को अपनी गुफा में ले जाती है और एक पिंजरे में कैद कर देती है, जहाँ उसने और भी आदमियों को रखा होता है।
अरे हरिया भाई, और राजू को भी इस चुड़ैल ने पकड़ लिया। अरे तेरा नाश बेटे चुड़ैल, हमारे गाँव में कोई मर्द को नहीं छोड़ेगी क्या?
चुप करो और चलो खाना बनाओ मेरे लिए सब मर्द मिलकर। अपनी बीवियों से बहुत सेवा करवा चुके हो, अब मेरी सेवा करो। और जैसे ही तुम लोग पचास हो जाओगे मैं तुम सबको मार डालूँगी।
अरे लेकिन हमें मारना क्यों चाहती हो? हमने तुम्हारा क्या बिगाड़ा है?
ये मत सोचो, चलो जल्दी से ये बकरा बनाओ मेरे लिए राजू। फिर चुड़ैल एक लाश के पास जाती है। वो लाश उसके पति की होती है। राहुल, मैं तुम्हें जल्दी ज़िंदा कर लूँगी, बस अब मुझे कुछ ही आदमियों की ज़रूरत है। ऐसा बोलकर चुड़ैल फिर से गाँव जाती है और डोसे बेचना चालू कर देती है। तभी एक गाँव वाला डोसा खाते ही बेहोश हो जाता है और डोसे वाली चुड़ैल रूप में आ जाती है और उस गाँव वाले को भी उठाकर ले जाती है। तभी उसकी पत्नी देख लेती है। अरे दैया रे दैया, पूजा बहन, रीमा बहन, मेरे आदमी को ये चुड़ैल उठाकर कहाँ ले जा रही है? अरे नहीं, ये डोसे वाली तो चुड़ैल निकली। रीमा बहन, हमें इसका पीछा करना होगा, कहीं हमारे पति को भी इसने तो नहीं गायब किया। फिर वो छुप कर चुड़ैल का पीछा करती हैं और चुड़ैल की गुफा में पहुँच जाती हैं। वहाँ का नज़ारा देखकर उनकी आँखें फटी की फटी रह जाती हैं। गाँव के बहुत सारे आदमी एक पिंजरे में बंद होते हैं। अरे नहीं, मेरा राजू वो रहा। सब आदमी जो गायब हुए जा रहे हैं वो सब यहाँ है। हे भगवान, मेरा हरिया भी है यहाँ तो। मतलब इसी चुड़ैल ने गाँव के आदमियों को कैद कर रखा है। लेकिन क्यों? अरे बहनों, अभी यहाँ से चलो। उस नासमिटी चुड़ैल ने अगर हमें देख लिया तो हमें भी यहीं कैद कर देगी और हम अपने पतियों को कभी नहीं बचा पाएँगे। चलो यहाँ से। हाँ हाँ बहन, सही कहा, चलो गाँव वापस। फिर सब वापस गाँव आ जाती हैं और सब गाँव वालों को डोसे वाली चुड़ैल की सच्चाई बताती हैं और सरपंच से मदद मांगती हैं।
अरे बाप रे, ये तो बहुत बुरा हुआ। अरे वो चुड़ैल अब हमको ना उठा ले जाए। हम तो गाँव का सबसे हैंडसम लड़का हूँ।
क्या सरपंच जी, मज़ाक का टाइम नहीं है ये। वो देखो डोसे वाली चुड़ैल आ रही है। मैं घर जाकर मशाल लेकर आती हूँ। सब औरतें अपने घर मशाले लेने चली जाती हैं। अरे सरपंच जी, आज आपको डोसा खाना है?
नहीं नहीं, हमको नहीं खाना डोसा तुम्हारा, तुम जाओ।
डोसे वाली चली जाती है। हम्म, हम्म, आज तक कोई शिकार नहीं मिला। अरे सरपंच जी वो कहाँ गई?
अरे भाई, हम बाल बाल बच गया। वो गई, देखो, वो जा रही है।
चलो अब इसका पीछा करते हैं। हमें अपने पतियों को तो बचाना ही होगा।
अरे नहीं, हम नहीं जाऊँगा। अभी मैं मरना नहीं चाहता। तुम जाओ, मैं तो अभी जवान मर्द हूँ, हैं?
बुढ़ा कहीं का। अरे सरपंच जी सही कहा। आप तो अभी जवान हो, आप यहीं बैठो, हम अपने पतियों की जान बचाने ज़रूर जाएँगी। चलो बहनों। फिर सभी गाँव वालों की पत्नियाँ मशाले लेकर चुड़ैल के पीछे जाती हैं।
अरे भगवान, हमारी पत्नी को भेज दो।
अजी सुनते हो? देखो हम आ गए हैं, हम तुम सबको बचा ले जाएँगे। तभी शोर सुनकर चुड़ैल वहाँ आ जाती है। हम्म, हम्म, तो तुम्हें मेरी असलियत का पता चल ही गया। डोसे वाली चुड़ैल रूप में होती है, उसे बहुत गुस्सा आ रहा होता है। चलो अच्छा है, तुम औरतों के सामने मैं अपने पति को ज़िंदा करूँगी। लेकिन तुम हमारे पतियों को क्यों मारना चाहती हो? तुम कौन हो? रीमा, मेरी बहन तुम। वो देखो मेरे पति की लाश तुम्हारे पतियों की बलि चढ़ाकर अपने पति को ज़िंदा करूँगी। रीमा जैसे ही उस लाश के पास जाती है। तुमने मुझे बहन क्यों कहा? अरे राहुल, ये तो राहुल की लाश है। तुम तुम कविता हो? हाँ रीमा, मेरी बहन। कविता, ये सब क्या हो गया? तुम मर कैसे गई? तुम तो राहुल से शादी करके शहर गई और ये हरिया मेरे पति हैं। तुम मेरे पति को मारकर अपने पति को ज़िंदा करना चाहती हो? मरा हुआ इंसान कभी ज़िंदा नहीं होता मेरी बहन। चुड़ैल रोते हुए रीमा के गले लग जाती है। हाँ रीमा, तुमने सही कहा। मुझे नहीं पता था हरिया तुम्हारे पति है। तुम्हें हमने कितना ढूंढा, फिर माँ बाबा ने मेरी शादी हरिया से कर दी। मेरा एक्सीडेंट हो गया था जिसमें हम दोनों मर गए। मैं चुड़ैल बन गई और अपने पति को ज़िंदा करने के लिए आज मुझसे बहुत बड़ी गलती हो जाती। मैं अनजाने में अपनी बहन का ही सुहाग उजाड़ देती। मुझे माफ़ कर दो मेरी बहन, मुझे माफ़ कर दो। तुम्हारे साथ बहुत बुरा हुआ। मैं तुम दोनों का अंतिम संस्कार करूँगी जिससे तुम दोनों की आत्मा को मुक्ति मिल सके। फिर चुड़ैल सबके पतियों को आज़ाद कर देती है और रीमा भी दोनों का अंतिम संस्कार करके उन्हें मुक्ति दिला देती है।